दोश्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ साक्षियार आप देख रहे हैं निक्स नाइन व्लाई बॉलिवुड में ऐसी बेहत सी लव स्टोरी है जिनकी असल कहानिया फिल्मों की कहानियों से जात आध्रिजस्प होती है आप सभी हेममालनी और धरमेंद्र की लव स्टोरी के बारे में तो जानते ही होंगे लेकिन आज जो किस्सा हम आपको बताने जा रही है वो काफे अलग है धरमेंद्र अपने शादी होने से पर हेमा की एक बार पहले शादी तुडवा चुके हैं जी हां बॉलिवुड में ऐसे कई लव स्टोरी हैं जिनमें ऐसी चीज़े हो इन स्टार्स की असल कहानिया फिल्मों की कहानियों से जादा दिल्चस्प होती हैं जैसे की है ममालनी और धरमेंद्र की लव स्टोरी आप सभी जानते ही होंगे इन लव स्टोरी के बारे में दोनों का प्यार भी फिल्मी पर्दों से ही शुरू हुआ था दोनों की जोड़ साल 1980 में शादी शुदा होते हुए अपनी पत्री को तलाग दिये बिना हेमा से शादी की थी लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि धर्मेंद्र अपनी शादी होने से पर हेमा की एक बार पहले शादी दुड़वा चुके हैं जेहां हेमा मालिनी की शादी इंडस्ट्री के ही एक दिगश आक्तर के साथ तैय हुई थी बता जाता है कि दोनों एक दूसरे को बेहत पसंद किया करते थे और एक दूसरे से शादी भी करना चाहते थे लेकिन जितेंद्र की एक गल्फरेंड थी जिनका नाम शोभा कपूर था ऐसे भी शोभा को ये पता चला कि जितेंद् चाहस के खोटल में शादी करने वाले थे जहां पहुच कर दोनों ने हंगामा कर दिया इसके बाद हेमा और जितेंद्र की शादी को रोक लिया गया जिसके बाद जितेंद्र की शादी शोभा से हो गई और धर्मेंद्र और हेमा के वीच नस्दी किया भड़ी और दोनों न my next night life